Question number eighteen, at what rate, तो रेट तो भैया पता ही नहीं है, will rupees three six double zero amount to इतना, भाई प्रिंसिपल कितना गिवन है rupees three six double zero और अमाउंट कितना गिवन है फोर सेवन थ्री फोर, और ये क्या है टाइम गिवन है three whole one upon two year, जिसको और ज़्यादा फ्रैक्शन में चेंज करोगे इम्प्रॉपर में थ्री टू जा six one seven upon two year. दोबारा समझो, हमसे क्या पूछ रहा है रेट, तो आप जानते हो फॉर्मूला रेट का, मैंने आपको बताया था रेट क्या होता है, S I into hundred upon P T. Principal given है, आप कहेंगे यस। टाइम गिवन है, बोले यस। simpleinterest गिवन है, नहीं। तो भाई simpleinterest कैसे आएगा? देखिए अमाउंट और प्रिंसिपल का डिफरेंस होता है, है ना। देखिए कैसे, अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस simpleinterest. तो यहां से simpleinterest निकल आएगा क्योंकि अमाउंट तो गिवन है ना, ये रहा, और प्रिंसिपल भी गिवन है, तो simpleinterest क्या बन जाएगा formula, amount minus principal. Value put कर दो, अमाउंट कितना है rupees three six, sorry amount कितना है four seven three four minus three six double zero, तो इसको माइनस करोगे और हमारा simpleinterest आ जाएगा। माइनस करो, फोर सेवन थ्री फोर में से माइनस करना है कितना, हम्म, थ्री सिक्स डबल जीरो, तो फोर थ्री वन वन। तो simpleinterest तो भाई हमारा निकल आया वन वन थ्री फोर, ठीक है। वैल्यू पुट करनी है और आंसर देखिए simpleinterest कितना है रुपीज, अभी कैलकुलेट किया one one three four multiply hundred upon principal कितना है three six double zero into time कितना है सेवन अपॉन टू। सॉल्व करते ही हमारा रेट आ जाएगा। देखिए दो जीरो से तो दो जीरो कैंसिल, टू की टेबल से इसको एटीन टाइम्स, क्लियर है। चलिए एक काम करते हैं, हम्म, मैं सेवन से डायरेक्ट इसको कट करता हूं, तो सेवन की टेबल से सेवन वन ज़ा सेवन, फोर बचा, फोर्टी टू हो गया, तो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और सेवन टू जा फोर्टीन, वन सिक्सटी टू हो गया। एटीन की टेबल से इसको कट करो, नाइन टाइम्स जाता है, एटीन, एटीन नाइन जा वन सिक्सटी टू, तो नाइन टाइम्स। तो हमारा क्या आया है नाइन परसेंट per annum. तो ये क्या है हमारा रेट, ठीक है, यही आंसर है। सिंपल क्वेश्चन था बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर।